बोलो neeb Karori Baba महाराज की जय, परम पूज्य सिद्धि माता की जय, भक्त वत्सल हनुमंत लाल की जय। मैं doctor Umesh Vajpayee BNK Miracles में आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज अपने प्रभु की लीलाओं में एक लीला जो मैं आपको सुनाने जा रहा हूं वो फिर से उसी प्रकार की लीला है कि बिना प्रभु की इच्छा के उन्हें कोई न मिल सकता है, न कोई उनको देख सकता है, न उनकी कृपा पा सकता है। उनकी इच्छा का होना बहुत जरूरी है। क्यों? क्योंकि प्रभु किसी से भी कुछ चाहते नहीं हैं, लेकिन ये जरूर चाहते हैं कि आपका मन बड़ा पवित्र हो। यदि आपका मन मैला है, आप विचारों से दूषित हैं, आपके भाव भक्ति वाले नहीं हैं, तो न तो आपको कृपा मिलेगी, न आपको उन, उनका दर्शन मिलेगा और आप सिर्फ अपने कष्ट में ही पीड़ित रहेंगे। बहुत से लोग हैं, बहुत से लोग हमारे साथ के तमाम ऐसे हैं जो बाबा के दरबार जाते हैं, लेकिन दरबार के बाहर से लौट आएंगे, वो दर्शन करने जा ही नहीं पाएंगे। किसी न किसी कारण से वो बाहर ही खड़े रहेंगे। बता देंगे हम आपको, हमारे साथ में ही कई इस प्रकार के लोगों की घटनाएं घटी हैं कि वो मंदिर के बाहर खड़े रहे लेकिन कैंची दरबार के अंदर नहीं गए। आप सोचो कितने दुर्भाग्यशाली होंगे। तो प्रभु की इच्छा के बिना कुछ संभव नहीं है। तो आज की जो लीला है ये भी प्रयागराज से है। प्रयागराज में बाबा महाराज के एक अनन्य भक्त हुए हैं कन्हैया लाल श्रीवास्तव जी। कटरा में रहते थे। बाबा महाराज मुखर्जी दादा के घर जाते, वहीं पर निवास करते, सभी भक्त वहीं आते और दर्शन करते। कन्हैया लाल श्रीवास्तव जी क्या करते थे कि अक्सर जो है मेरी तरीके से लोगों को बड़ा प्रोत्साहित करके और प्रभु के बारे में खूब बता के उनकी प्रशंसा करके और दर्शन कराने ले जाते थे। अच्छा कार्य था बाबा महाराज के दर्शन, लेकिन बाबा महाराज को ये काम पसंद नहीं था, जिसके कारण उन्होंने कई बार कन्हैया लाल को डांटा भी। कन्हैया लाल श्रीवास्तव जी बेचारे कई बार डांटे गए, लेकिन प्रभु की डांट का कोई क्या है, प्रभु की डांट में भी डांट में भी प्यार होता है। तो कन्हैया लाल जी ने अपना कार्य नहीं छोड़ा। वो बार बार माफ़ी मांगते और जब वो पता चलता कि बाबा महाराज जी आने वाले हैं तो फिर किसी न किसी को लेकर के दर्शन कराने पहुंच जाते। एक बार ऐसे ही हुआ, बाबा महाराज जी दादा के यहाँ बैठे थे, मुखर्जी दादा के यहाँ, और कन्हैया लाल जी को ये बात पता चल गई तो तीन संभ्रांत व्यक्तियों को लेकर के वो घर से निकले। घर से निकले मुखर्जी दादा के घर, बाबा महाराज को ये बात पता चल गई कि कन्हैया लाल दर्शन कराने किसी को लेके आ रहे हैं। अच्छा, ऐसा करते भी क्यों थे? जो लोग बाबा महाराज के दर्शन करने इस उद्देश्य से जाते थे कि ठीक है तुम कह रहे हो तो अच्छी बात है, मेरा कुछ सही हो जाए तो हम माने, लोग कहते हैं ना कि ठीक है डॉक्टर साहब आप कह रहे हो तो अच्छी बात, लेकिन मेरा ये कष्ट दूर हो जाए तो हम माने। कभी नहीं दूर होगा। हाँ, बुरा मत मानना मेरी बात का, कभी नहीं दूर होगा। यदि आप ये सोच के किसी आराध्य से, किसी ईश्वर से जुड़ेंगे कि नहीं मेरा ये ऐसा हो जाए तो मैं मानूं, तो ये शर्त नहीं काम करती भक्ति में। आप ये शर्त सोच के अगर जाएं कि नहीं मेरा ये हो जाएगा काम तो मैं कैंची जाऊं, मैं वहां नीब करोरी जाऊं, ऐसा नहीं होता है। ईश्वर के साथ शर्त नहीं जुड़ती है। अच्छे पवित्र मन से जब जुड़ेंगे तो सब कुछ आपका अपने आपके मन का होगा। वो कहते हैं ना कि तू अगर इतना दिमाग वाला है तो अपने मन का कर ले, तो फिर मेरी क्या आवश्यकता है। और अगर मेरे सहारे है, अब सौंप दिया इस जीवन का सब भारा आपके हाथों में, अगर सब कुछ सौंप दिया तो फिर सब कुछ, सारी सब कुछ में वो सभी समस्याएं भी आ जाती हैं, सब प्रभु की हो गई। तो बाबा महाराज को पता चल जाता है कि तीन लोगों को लेकर के कन्हैया लाल जी मुखर्जी दादा के घर आ रहे हैं दर्शन कराने, लेकिन बाबा महाराज को दर्शन नहीं देने थे। और वो मुखर्जी दादा से बोले, दादा चलो चलते हैं, और प्रयागराज रेलवे स्टेशन चले आए। रेलवे स्टेशन पे घूमने लगे। कन्हैया लाल को जब घर गए तो पता चला कि दादा और महाराज जी वहाँ हैं नहीं, वो जा चुके हैं कहीं। थोड़ी देर में कन्हैया लाल जी भी उन सबको लेकर के और रेलवे स्टेशन पहुँच गए। जब पहुँच गए तो उन्होंने देखा कि कन्हैया लाल जी और बाबा महाराज प्लेटफॉर्म के एक कोने पे, प्रयागराज के प्लेटफॉर्म पे एक कोने पे खड़े हुए हैं, आराम से बैठे हैं और दर्शन कर इधर उधर टहल रहे हैं दोनों लोग, कोई नहीं था उनके पास। ये लोग तीनों लोगों को लेकर के और एक कोने पे खड़े हो गए। काफ़ी देर तक बाबा महाराज वहीं खड़े रहे। फिर कन्हैया लाल जी ने तीनों लोगों को रोका और खुद चल के बाबा महाराज के पास गए, प्रणाम किया और डरते डरते कहा कि प्रभु दे दीजिए, कृपा कर दीजिए, दर्शन दे दीजिए, वो आपके दर्शन करने आए हैं। तो बाबा महाराज बोले, ना, मैं नहीं दर्शन दूंगा, जो मेरी परीक्षा लेने के उद्देश्य से आता है मैं उसे दर्शन नहीं देता। देखिए वही बात आ गई। वो तीनों लोग ये सोच के आए थे कि भाई मेरा कुछ जिंदगी में भला हो जाए तो मैं मानूं। अरे भाई क्या एहसान कर रहे हैं आप किसी को मान के? बाबा महाराज के प्रणाम करके, उनकी पूजा करके, उनके दर्शन करके क्या हम लोग उन पे एहसान कर रहे हैं? हम कैंची जाते हैं तो क्या कैंची पे, हम Kainchidham में और बाबा महाराज पे एहसान करते हैं? ये तो महामूर्खता वाली बात है। कोई एहसान नहीं करते, बल्कि हम स्वार्थी हैं, हम अपने स्वार्थ में जाते हैं। लेकिन स्वार्थ यदि वास्तव में हमारा स्वार्थ भी है तो भी ठीक है, लेकिन अगर हम भोले भाले बन के जाते हैं और प्रभु के चरणों में अपनी अर्जी लगाते हैं, कोई बुराई नहीं है। लेकिन हम शर्त सोच के ना जाएं कि नहीं ऐसा होगा तो ही हम जुड़े जुड़ेंगे दरबार से, तो ही हम बाबा से जुड़ेंगे। बाबा महाराज ने मना कर दिया। वो बेचारे कन्हैया लाल जी थक करके तीनों लोगों के पास वापस आ गए। अब सोचे कि यहीं खड़े रहते हैं, अभी आएंगे तो इधर ही, जब इधर आएंगे तो दर्शन करा देंगे। अब उनको ये नहीं पता कि प्रभु की जब इच्छा नहीं है तो दर्शन कैसे हो जाएंगे, है ना। मैंने आपको एक लीला और भी बताई थी जिसमें प्रभु ने कार में बैठ करके और सामने से कार निकाल ले गए, लेकिन कोई देख नहीं पाया। ठीक है, तो उस वीडियो का लिंक भी हम आपको इसी में डाल देंगे, आप देख लीजिएगा। तो जब वो खड़े रहे तीनों लोग और बाबा महाराज ने दादा का हाथ पकड़ा और कहा, दादा आइए चलते हैं, और हाथ पकड़ के टहलना शुरू किया। मुखर्जी दादा सब ये देख रहे थे स्थिति, और उन्हीं चारों लोगों के सामने से बाबा महाराज दो बार गुजरे, इधर से उधर, उधर से उधर। अब मुखर्जी दादा देख रहे हैं कि अरे इन लोगों को समझ में नहीं आ रहा है, इतने मूढ़मती हैं, अरे बाबा महाराज सामने से गुजर रहे हैं, खट से आके पैर पकड़ लें, हाथ जोड़ लें। मुखर्जी दादा भी नहीं जान पाए कि वो पवन पुत्र जो अदृश्य हो जाते हैं, मसक समान रूप कपिधरी हैं, जब लंका में प्रवेश किया तो मच्छर के समान हो गए थे, और रावण के जो द्वारपाल थे, रक्षक थे, वो कोई जान ही नहीं पाया कि कब वो लंका में प्रवेश कर गए। तो महाप्रभु के लिए कौन सी बड़ी चीज है। बाबा महाराज मुखर्जी दादा के साथ हाथ पकड़े हुए और अदृश्य हो गए, लेकिन गुजरे उन्हीं के सामने से दो से तीन बार, और वो लोग देख नहीं पाए। कुल मिलाकर के प्रभु ने उस दिन उनको दर्शन नहीं दिए। तो हम लोगों को क्या शिक्षा मिलती है कि हमें अपने आराध्य को बड़े सच्चे हृदय से, पवित्र भावना से, अपने निर्मल मन से उनको पूजना है, उनको याद करना है, तो ही हमें उनकी कृपा मिलेगी, तो ही हमारा जीवन धन्य होगा। और यदि हम मनसा वाचा कर्मणा विभिन्न प्रकार के होशियारी चालाकी ये सब लिए घूम रहे हैं, कुछ नहीं होने वाला, कुछ भी नहीं होने वाला। आप दिन भर जो है चाहे जितनी उनकी पूजा कर लें, लीला उनकी सुन लें, कुछ भी कर लें, लेकिन जब तक अपने मन को आप नहीं बदलेंगे, अपने विचारों को नहीं बदलेंगे, तब तक कोई भी किसी प्रकार का परिवर्तन जीवन में नहीं होने वाला। ठीक है, ये मैं कोई ज्ञान नहीं दे रहा हूं, ना मैं कोई शिक्षा दे रहा हूं, मैं तो सिर्फ वो बातें कह रहा हूं जो अपने प्रभु के प्रति मैंने महसूस की हैं और जो मैंने पाया है और जो प्रभु चाहते हैं, जो ईश्वर की एक चिंतन जो लोग करते हैं ईश्वर का, ईश्वर इसी प्रकार से मिलता है, है ना। तो यदि आप अच्छे विचार रखते हैं, लोगों का हित करते हैं, बड़े पवित्र भाव से, अच्छे भाव से प्रभु में, प्रभु के हर मूर्ति में, हनुमान जी की हर मूर्ति में बाबा महाराज को देखते हैं, तो निश्चित रूप से आपको प्रभु मिलेंगे, आप पर कृपा करेंगे, आपको दर्शन देंगे, आपके कष्टों को दूर करेंगे। आज की ये लीला कैसी लगी कमेंट बॉक्स में जाके अवश्य बताइएगा। बोलो neeb karori baba महाराज की जय, परम पूज्य सिद्धि माता की जय।